हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। नॉर्मली किसी भी देश के Diplomats और वहां के एलिट क्लास के पास ऑलमोस्ट सारे फैसिलिटीज होते हैं। इसी बीच अगर किसी देश के डिप्लोमेट को पब्लिकली ये कहना पड़े कि उनके काउंसलेट के अंदर एलपीजी सिलेंडर या Cooking Gas तक अवेलेबल नहीं है, तो ये बताता है कि वो जिस देश में रह रहे उस देश का इकोनॉमिक सिचुएशन बेहद खराब है। मैं बात कर रहा हूँ pakistan की। pakistan जब से भारत से अलग हुआ तब से ना ही तो pakistan के पास अपना कोई इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी रहा, ना ही तो pakistan के अंदर कभी भी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी रही। एज ए रिजल्ट pakistan महज एक देश कागजों भर ही सीमित रह गया। क्या है ये पूरा मामला और ये डिप्लोमेट किस देश को बिलोंग करते हैं, इसके बारे में हम जानेंगे। साथ में हमें ये भी समझ में आ जाएगा कि किसी भी देश का फॉरेन पॉलिसी इंडिपेंडेंट क्यों होना चाहिए। इस वीडियो में आगे बढ़े इससे पहले आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। सो, pakistan का पॉलिटिकल कैपिटल है इस्लामाबाद और Karachi pakistan का सबसे बड़ा शहर है। इसी बीच ईरान के कॉन्सुलेट जनरल जिनका नाम Hassan Nourian रहता है, वो प्रेस क्लब में गए हुए थे, जहां पे उन्होंने पब्लिकली ये माना कि कितनी रात तो ऐसा हुआ जहां पे उनके कॉन्सुलेट के अंदर खाना बनाने के लिए नॉर्मल एलपीजी सिलेंडर या Cooking Gas तक अवेलेबल नहीं था। ये बताता है कि pakistan में अगर Diplomats तक को एलपीजी सिलेंडर अगर नसीब नहीं हो रहा तो वहां के जो कॉमन सिविलियंस होंगे उनका क्या हाल होगा। यहाँ पे मैं किसी भी तरीके से pakistan को ट्रोल या pakistan को मैं कमजोर साबित नहीं कर रहा हूं, बल्कि क्योंकि pakistan हमारा एक पड़ोसी मुल्क है इसलिए pakistan में क्या हो रहा है ये हमें जानना चाहिए और हमें एक सबक सीखना चाहिए कि किस तरीके से अगर किसी भी देश का फॉरेन पॉलिसी इंडिपेंडेंट ना हो तो उस देश का मोर और लेस वही हाल होता है जो आज pakistan का हो रखा है। और उसके बाद अगर आप यूनिवर्सिटीज कॉलेजेस में अगर आप इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे और इन्वेस्टमेंट अगर आप किसी भी तरीके से रिलीजियस एक्सट्रीमिज्म को प्रमोट करने में करेंगे तो मोर और लेस जो वहां के कॉमन सिविलियंस होंगे वो लोग सारे रिसोर्स रहने के बावजूद भी भुखमरी का शिकार बन जाएंगे। एक बार मैं मैप में दिखाना चाहता हूं कि pakistan और ईरान एग्जैक्टली कहां पे लोकेटेड हैं, ताकि ये समझ में आए कि किस तरीके से pakistan का एक पड़ोसी मुल्क ईरान है जिसके पास नेचुरल गैस भी है और जिसके पास ऑयल भी है, उसके बावजूद pakistan उस रिसोर्स का इस्तेमाल नहीं कर पा रहा। ये आप देख सकते हैं मैप में ईरान और pakistan जो कि एक पड़ोसी मुल्क है, और जो बॉर्डर लगता है ईरान और pakistan के बीच में उस रीजन को कहते हैं बलूचिस्तान प्रोविंस। अब जो बलूचिस्तान प्रोविंस pakistan में है उसके पास भी खूब सारे मिनरल्स हैं, लेकिन आपके देश में अगर मिनरल्स होता है तो आपको उसका इस्तेमाल भी करने आना चाहिए। एज ए रिजल्ट ये होता है कि pakistan का जो बलूचिस्तान प्रोविंस है वहां के लोग सबसे अधिक गरीब हैं सारे मिनरल्स रहने के बावजूद, और मोर और लेस कुछ ऐसा ही हाल ईरान के साथ में भी है। अगर किसी भी तरीके से pakistan का फॉरेन पॉलिसी इंडिपेंडेंट होता तो pakistan के पास एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन था जहां से वो डायरेक्टली ईरान से नेचुरल गैस और ऑयल को अपने देश में मंगा सकता था और उसके बाद पॉसिबिलिटी काफी हाई था कि वो इंडिया को भी सप्लाई कर सकता था। तो इससे क्या होता, तो एटलीस्ट जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट होता वो बच जाता। उसके बाद साल 2010 में pakistan और ईरान मिलके एक गैस पाइपलाइन कंस्ट्रक्ट करने की वो बात करते हैं और प्रपोजल पे साइन भी हो जाता है। ये गैस पाइपलाइन लगभग कुछ 1800 किलोमीटर लंबा गैस पाइपलाइन रहता, जिसका कि हम कह सकते हैं कि ऑलमोस्ट जो आधा हिस्सा है वो ईरान में पड़ता है और लगभग जो आधा गैस पाइपलाइन का कंस्ट्रक्शन था वो pakistan में पड़ता है। ईरान अपने साइड का जो गैस पाइपलाइन था उसे वो कंप्लीट तरीके से कंस्ट्रक्ट कर दिया, लेकिन अगर वहीं बात किया जाए pakistan का तो वो अब तक ऑफिशियली 100 किलोमीटर का भी गैस पाइपलाइन नहीं डाल पाए हैं। इसके पीछे भी बहुत सारे वजह हैं। एक तो वजह यह है कि pakistan के साइड का जो गैस पाइपलाइन है वो गुजरता है बलूचिस्तान प्रोविंस से, और बलूचिस्तान प्रोविंस के लोग अपने आप को मेन pakistan के साथ एसोसिएट नहीं करना चाहते हैं। और उसके बाद किसी भी तरीके से सऊदी अरेबिया, यूएई, इसराइल, यूएस ये लोग कभी भी नहीं चाहेंगे कि ईरान की इकॉनमी मजबूत हो, क्योंकि अगर जैसे ही ईरान की इकॉनमी मजबूत होगी वैसे ही ईरान वेपन्स वगैरह डेवलप करना चाहेगा। अब जब मैं ये कह रहा हूं तो इसका कहीं से आप ये मतलब मत निकालिएगा कि ईरान बहुत ही बेकार देश है और यूएस, इसराइल, सऊदी अरेबिया ये लोग बहुत अच्छे हैं। geopolitics में कोई अच्छा या बुरा नहीं होता, हर किसी के अपने मतलब होते हैं। तो वैसे ही जैसे कि यूएस बढ़ चढ़कर ये कहता है कि रशिया बहुत ही बुरा है, वैसे ही मोर और लेस रशिया भी यूएस के बारे में ये कहता है। अब डिपेंड करता है एज एन इंडियन कि हमारा जो फॉरेन पॉलिसी है वो कितना इंडिपेंडेंट है और किस तरीके से अपने देश में हम अधिक से अधिक चीजों को मैन्युफैक्चर कर पाएं और साथ में एक्सपोर्ट कर पाएं। अगर हमारा देश एक्सपोर्ट ओरिएंटेड नहीं रहेगा तो कहीं ना कहीं हम डिपेंडेंट रहेंगे, और जब आप डिपेंडेंट रहेंगे तो कभी भी आपका फॉरेन पॉलिसी इंडिपेंडेंट नहीं हो पाएगा। अब वैसे तो मोर और लेस सभी देश आईएमएफ से लोन लेते हैं, क्योंकि कोई भी देश इतना इंडिपेंडेंट नहीं हो सकता है कि वो बगैर लोन के चल पाए। लेकिन डिपेंड करता है कि अगर आप लोन लिए हैं तो उस लोन का इस्तेमाल आप किस तरीके से करते हैं। अगर आप इस रिपोर्ट को पढ़ेंगे, 2023 का रिपोर्ट है, जहां पे आपको साफ मालूम पड़ रहा कि pakistan फोर्थ बिगेस्ट आईएमएफ का डेटर है। कहने का मतलब है pakistan से ऊपर सिर्फ अर्जेंटीना है, इजिप्ट है और यूक्रेन है। अब आप सोचिए जब इतना ज्यादा आप आईएमएफ से लोन ले रखे हैं तो आईएमएफ से लोन लेने का साफ मतलब होता है कहीं ना कहीं बगैर यूएस के अप्रूवल का आपको लोन नहीं मिलेगा। तो जब आपको यूएस के अप्रूवल के बिना लोन नहीं मिलेगा तो आपका फॉरेन पॉलिसी भी यूएस के आसपास ही घूमता रहेगा। अब जैसा कि मैंने बताया कि 2010 में pakistan और ईरान मिलके एक गैस पाइपलाइन बिछाते हैं लगभग 1800 किलोमीटर का, जिसका कि ऑलमोस्ट आधा हिस्से का जो कंस्ट्रक्शन था वो ईरान अपने हिस्से में कर लेता है, pakistan नहीं करता है। एक तो लगभग 900 किलोमीटर का गैस पाइपलाइन बिछाने के लिए आपके पास पैसे चाहिए और उसके बाद आपके पास इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी होना चाहिए। जब जब pakistan ये अटेम्प्ट किया कि वो इस गैस पाइपलाइन प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाए, तब तब यूएसए, सऊदी अरेबिया, यूएई मिलके इनको इस प्रोजेक्ट में आगे नहीं बढ़ने दिए। अब आप सोचिए कि अगर आपके पड़ोसी मुल्क के पास दुनिया का फोर्थ लार्जेस्ट ऑयल है और सेकेंड लार्जेस्ट नेचुरल गैस है, और अगर आप तब भी उसका इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं तो इसके पीछे कौन जिम्मेदार है? अगर मैं आप लोगों को एक एग्जाम्पल कोट करूं जहां पे रशिया के ऊपर लगभग 16,000 से भी अधिक सैंक्शंस लगाए गए हैं, वहीं आज भी वो सारे देश रशिया के साथ बिजनेस कर रहे हैं जिन लोगों ने रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगाए। अभी एक रिसेंट का अनाउंसमेंट है जहां पे गवर्नमेंट ऑफ कनाडा एयरबस को ये अप्रूवल दिए हैं कि आप रशिया के द्वारा टाइटेनियम जो प्रोसेस करता है उसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। तो मोर और लेस वो सभी चीजों का इस्तेमाल किया जा रहा है जिस चीज के ऊपर European countries plus Canada US dependent है। वहीं दूसरी तरफ अगर कोई और देश किसी भी तरीके से ईरान के साथ बिजनेस करना चाहेगा या रशिया के साथ बिजनेस करना चाहेगा तो उसे बढ़ चढ़कर दबाया जाता है। तो इन अ वे अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करें तो हमें समझ में आता है कि एक तो अगर देश बढ़ चढ़कर खुद के देश में मैन्युफैक्चर नहीं करेगा चीजों को तो उसकी डिपेंडेंसी स्लोली एंड ग्रेजुअली बढ़ते रहेंगी, और उसके बाद अगर वो किसी भी तरीके से एक्सपोर्ट ओरिएंटेड अपने बिजनेस को नहीं करेगा, साथ में अगर स्किल डेवलपमेंट भी नहीं करेगा, तो कहीं ना कहीं अगर उसके देश में बहुत सारे मिनरल्स रहेंगे उसके बावजूद भी वो उसका इस्तेमाल नहीं कर पाएगा। और यहाँ पे मैं ये बात pakistan के लिए बिल्कुल भी नहीं कह रहा हूं, बल्कि ये बात एज एन इंडियन हमारे लिए है। और चाहे यूएस हो गया, चाहे यूरोपियन कंट्रीज हो गया, ये लोग बहुत बड़े मतलबी हैं जो कि geopolitics में बहुत ही एक्सेप्टेबल चीज होता है। तो एज एन इंडियन हमें इन सब न्यूज को पढ़ते रहना चाहिए और सीखते रहना चाहिए और देखना चाहिए कि एग्जैक्टली वर्ल्ड प्लेटफॉर्म में हम कहाँ पे खड़े हैं। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.